वक्त रेत की तरह होता है, किस तरीके से धीरे धीरे ये हमारे हाथों से फिसल जाता है, हमें पता ही नहीं चलता है। इसीलिए चीज़ों को समय पर ही इंजॉय करना, उन्हें सेलिब्रेट करना आज के टाइम पर हर किसी के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हम किसी बड़े सेलिब्रेशन का इंतज़ार करें फिर उसको एंजॉय करें, इससे अच्छा है कि छोटे-छोटे जो मोमेंट्स होते हैं ना, उनको एंजॉय करना चाहिए। किसी बड़ी चीज़ के लिए छोटी-छोटी चीज़ों को हमें ignore कभी नहीं करना चाहिए। बहन का बेटा आज छः महीने का पूरा हो गया था, पूरी फैमिली साथ में थी, इसलिए सोचा कि क्यों ना इस पल को एकदम यादगार बनाया जाए। होली का टाइम था इसलिए हम सभी लोग यहाँ पर थे और हो सकता है अगर होली नहीं पड़ती तो शायद आज हम सब लोग भी यहाँ ना होते। तो उसकी फोटोशूट की तैयारी हो रही थी और हर चीज़ को सजाने से लेकर उसकी तैयारी तक में हर एक इंसान का हाथ था। तो आज वायु से जुड़ी हुई हर एक चीज़ को वहाँ पर रखा गया था। ये जो केक है वो वायु की मम्मा यानी कि मेरी छोटी सिस्टर ने तैयार किया था और आज वायु हो गया है पूरे सिक्स मंथ्स का। उसकी सारी बहनें सब बहुत एक्साइटेड हैं और ये जो टॉय है ना, ये वायु का सबसे फेवरेट टॉय है। जब भी वो चाहे जितना भी रो रहा हो, अगर उसके सामने उसका ये टॉय आ जाता है तो वो एकदम खिलखिला के हंस पड़ता है। और ये दिन और भी ज्यादा स्पेशल था क्योंकि इस दिन था भाई दूज। हमारे यहाँ होली की भाई दूज मनाई जाती है और इस टाइम सभी लोग वेट कर रहे थे कि वायु की केक कटिंग कराई जाए, पर जब बच्चा छोटा होता है ना तो वो थोड़ा इरिटेट होता है, जिसके लिए उसको बार-बार दूध पिलाना पड़ता है। तो यहाँ जब तक ये रेडी होते हैं, आज वायु को एक नया फूड इंट्रोड्यूस कराया जाएगा, तो सेरेलेक, तो आज से उसको सेरेलेक दिया जाएगा। बहुत सारे वायु के लिए गिफ्ट्स भी आए थे, चॉकलेट्स वगैरह, जो कि वो नहीं खाएगा पर वो उसकी दीदियाँ खाएंगी। और वायु के साथ फोटो क्लिक कराने के लिए सभी को दूध की बोतल का सहारा लेना पड़ रहा था और कैमरामैन को अपनी फोटो हमेशा इस तरीके से लेनी पड़ती है। तो अब बारी आ गई थी केक कटिंग की।
देखो देखो केक का है।
ये क्या है?
ना ना थोड़ा सा केक और आएगा ना।
ये शिवांग का खाना रखा है क्या?
होगा है।
ये
तो यहाँ जैसे ही सभी लोगों ने क्लैपिंग वगैरह की, वायु बहुत तेज डर गया था और बच्चों के साथ होता है अक्सर ऐसा कि वो बहुत ज्यादा शोर शराबे से डर जाते हैं। और निवी भी अभी हमारी छह महीने से ज्यादा बड़ी नहीं हुई है तो उसकी हरकतें अभी ऐसी ही हैं। तो इतने सारे सेलिब्रेशन हो ही रहे थे, तो उसी के बीच वायु के दादू ने आज उसकी पासनी भी की थी। तो आज दूध के अलावा केक, खीर, वायु को बहुत सारी चीजें खाने को मिली। और अब बारी आई थी भाई दूज के तिलक की। और सुबह से बेचारा बच्चा यही देख रहा है कि मेरे साथ एक से एक बढ़ के तमाशे होते चले जा रहे हैं, उसको समझ ही नहीं आ रहा है कि यहाँ हो क्या रहा है। बच्चा भी इरिटेट होने लगा था और ये वायु के लिए टीके की प्लेट लग के तैयार हो गई थी। उसकी दीदी लोगों ने इसमें इतनी सारी चॉकलेट्स रखी थी जैसे वो वायु को खिलाने वाली है, पर ये सारी वायु के लिए नहीं थी, उनकी दीदी लोगों के लिए थी।
ये तो खतरनाक टीका लगा तुमने।
हाँ हाँ तुम खा लो पर।
हमारा गिफ्ट उसे बहुत अच्छा लगा।
फिर बारी आई थी गिफ्ट्स की और ये सारे थे रिटर्न गिफ्ट जो कि वायु ने अपनी सभी दीदी लोगों को दिए थे।
ऐसे हाँ, ऐसे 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 ये भी ले लो। चलो एंजॉय।
निवी बेचारी डर गई थी कि पता नहीं मुझे गिफ्ट मिलेगा कि नहीं। फिर उसके बाद बारी आई थी सेल्फी की, क्योंकि मेरी वीडियो तो कोई लेता ही नहीं है, मुझे खुद ही अपना वीडियो बनाना पड़ता है। पतिदेव को भूख लगी थी तो वो फटाफट अपना खाना खा रही थी, क्योंकि इसके बाद अब कुछ ही टाइम में हम लोगों को वापस दिल्ली के लिए निकलना है। फिर बारी आई थी बच्चों के खेल की और यहाँ इन लोगों की ट्रेन बन गई थी, क्योंकि ये सारे लोग अब वायु को एंटरटेन कर रहे थे। इतना ज़्यादा उसको परेशान कर दिया था तो उसको एंटरटेन करना तो बनता ही है। तो तीन दिन नोएडा में खूब इंजॉय किया हम लोगों ने और आज मैं जा रही हूँ वापस दिल्ली। तो मम्मी पापा को मैं अपने साथ लेकर जा रही हूँ और निवी की आदत है थोड़ी सी हवा लगी और निवी सो जाती है। तो अब हम लोग यहाँ से जा रहे हैं सीधे दिल्ली और दिल्ली में जाएंगे हम अपनी बुआ जी के घर, क्योंकि भाई दूज है तो पापा को भी बुआ से तिलक करवाना था। तो यहाँ से हम लोग सीधे पहुंचे थे बुआ के घर और उसके बाद बुआ ने पूरी तैयारी करके रखी थी अपने भाई भाभी के लिए। तो मेरी छह बुआ हैं और ये सबसे छोटी बुआ है जो मेरे ही घर के पास दिल्ली में ही रहती हैं। इसलिए हम लोगों को दिल्ली में कभी भी ऐसा अकेला सा नहीं लगता है, क्योंकि सारी सिस्टर्स यहीं हैं, बुआ मेरी यहीं हैं और मेरे ससुराल पक्ष से भी काफ़ी लोग यहीं पर रहते हैं। और कुछ टाइम से तो अब दिल्ली में मम्मी पापा का भी आना जाना लगा ही रहता है, आपको मेरे वीडियोस में देखने को मिलता ही रहता होगा। जैसे ही मिठाई की खुशबू आई, पतिदेव भी सो रहे थे, उनकी भी आंख खुल गई और उन्होंने आंख खुलते ही सबसे पहले अपना मुंह मीठा किया। बुआ की बेटी की शादी हो चुकी है, बेटा बाहर रहता है, इसलिए बुआ फूफा जी ही अकेले रहते हैं। आज बुआ ने अपने भाई और दामाद के लिए देखिए कितने सारे पकवान पकाए थे, छोले, पनीर, बैगन का भरता, स्टफ्ड शिमला मिर्च, पूड़ी थी, रायता था और खीर थी, बहुत सारा आइटम बनाया था और ये सारी चीजें बुआ ने अकेले ही बनाई थी। और ऐसा नहीं है कि बुआ ने अपने भाई और दामाद के लिए ऐसा बनाया है, बुआ अक्सर इसी तरीके से ही खाना बनाती हैं। तो इतना काम तो अभी मैं भी नहीं कर पाती हूँ जितना कि मेरी बुआ कर लेती हूँ। उसके बाद हस्बैंड को कुछ सामान लेना था तो बुआ के घर के पास ही विशाल था, हम लोग यहाँ आ गए थे। तो हस्बैंड ने एक बॉटल खरीदनी थी तो उन्होंने ये इतनी बड़ी सी आप बॉटल देख रहे हैं ना, ये इन्होंने ली थी। और निवी जिद कर रही थी कि उसको स्लाइम लेनी थी, मैंने मना कर दिया तो उसने स्लाइम की डिब्बी की सील तोड़ दी और यहाँ पूरी स्लाइम फैलाकर बैठ गई थी और ना चाहते हुए भी मुझे उसको वो स्लाइम दिलवानी पड़ी। आज विशाल में बहुत अच्छा अच्छा सामान आया हुआ था और जब भी मैं यहाँ आती हूँ तो क्रॉकरी के सेक्शन में जरूर जाती हूँ। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके के छोटे छोटे से जार थे जो कि एयर टाइट थे और ये मुझे सेरेमिक के बने हुए लग रहे थे। बहुत ही अच्छी इनकी क्वालिटी थी, पर मुझे इनका कोई यूज समझ नहीं आया, इसलिए वापस रख दिया। तो चलिए दोस्तों, मैं चलती हूँ अपने घर वापस। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरे व्लॉग्स पसंद आते हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे कि और व्लॉग्स आप लोगों को देखने के लिए मिले। फिर से मिलते हैं, बाय बाय।